बंधे का बालाजी मंदिर में 10 जून को हुई दान पात्र की चोरी के मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें घटना में प्रयुक्त हुई बाइक को जब्त किया है और चोरी किए हुए रुपए भी बरामद किए गए हैं। सचिन कुमावत हाल निवासी झुंझुनू मोडा पहाड़ और मोनू वाल्मीकि हाल निवासी वार्ड नंबर 55 मोडा पहाड़ ने 10 जून को रात ढाई बजे दीवार पर सीढ़ी के सहारे चढ़कर मंदिर में रखा दान पात्र चोरी कर ले गए थे। पुलिस ने तकनीकी साक्ष्यों और मुखबिर की सहायता से मुजरिमों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं सूरजगढ़ में उरिका में हुई चोरी की वारदात का खुलासा भी आज पुलिस ने किया है। पुलिस ने बताया कि बावरिया गैंग के दो आरोपियों को इस मामले में गिरफ्तार किया है। यह बावरिया गैंग सूने मकानों में चोरियों की वारदात को अंजाम देते थे। मुलजिम इमरती लाल उर्फ लाला व मुलजिमा काली उर्फ संतरा को गिरफ्तार किया गया है। इमरती लाल ने सूरजगढ़, पिचानवा, अगवाना, सही व उरिका में रेकी कर बावरिया गैंग के साथ चोरी करना कबूल किया है। वहीं संतरा थाना सदर कनीना हरियाणा की हिस्ट्री शीटर अपराधी है, जिस पर चोरी के पंद्रह प्रकरण भी दर्ज हैं। पुलिस ने इनसे करीब दो लाख रुपए का माल बरामद किया है। वहीं घटना में प्रयुक्त पिकअप भी जब्त की गई है।
पिलानी कस्बे में पिछले 25 दिनों से वार्ड नंबर 19 लोहारू रोड पर ट्यूबवेल खराब पड़ा है। पेयजल किल्लत से गुस्साए वार्ड नंबर 18, 19 व 20 के वार्डवासियों ने शुक्रवार को पार्षद राजकुमार नायक के नेतृत्व में जलदाय विभाग का घेराव किया और वहीं धरना देकर बैठ गए तथा प्रदर्शन करने लगे। जलदाय विभाग के अधिकारियों ने पार्षद नायक व वार्डवासियों से वार्ता की। वार्ता के दौरान पार्षद नायक व वार्डवासियों ने जलदाय विभाग के अधिकारियों को जमकर खरी खोटी सुनाई और कहा कि जब तक ट्यूबवेल ठीक नहीं होगा तब तक हम सब वार्डवासी यहीं बैठे रहेंगे। एईएन सुमित चौधरी ने ठेकेदार से मोबाइल पर बात की तथा पार्षद राजकुमार नायक से भी बात करवाई। इस दौरान अधिकारियों ने शनिवार रात आठ बजे तक ट्यूबवेल ठीक करवाने का आश्वासन दिया। पार्षद नायक की अगुवाई में वार्डवासियों ने जलदाय विभाग के अधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर शनिवार तक ट्यूबवेल ठीक नहीं होता है तो बड़ा आंदोलन करेंगे, जिसकी समस्त जिम्मेदारी जलदाय विभाग की होगी। अवैध खनन को लेकर मंड्रेला में पुलिस की कार्रवाई, छह डंपर जब्त कर एक आरोपी को किया गिरफ्तार। मंड्रेला कस्बे में अवैध खनन के परिवहन व ओवरलोड वाहनों के खिलाफ मंड्रेला पुलिस व डीएसटी टीम ने संयुक्त रूप से कार्रवाई की। मंड्रेला थानाधिकारी चंद्रभान के नेतृत्व में गठित टीम ने राजगढ़ झुंझुनू रोड मंड्रेला बाईपास पर अवैध रूप से डस्ट क्रेशर का परिवहन करते पाए जाने पर एक डंपर को जब्त करते हुए चालक राजकुमार को गिरफ्तार किया गया। वहीं एक अन्य कार्रवाई में मंड्रेला पुलिस ने नाकाबंदी के दौरान अवैध डस्ट क्रेशर से भरे पांच ओवरलोड डंपरों को दस्तावेज के अभाव में धारा 207 एमवी एक्ट में जब्त किए गए।
पिलानी पंचायत समिति की साधारण सभा की बैठक शुक्रवार को प्रधान बिरमा देवी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। बैठक के दौरान जनप्रतिनिधियों ने बिजली, पानी व सड़कों से जुड़ी समस्याओं को सदन में उठाया, जिस पर प्रधान बिरमा देवी व विकास अधिकारी सुनील ढाका ने संबंधित अधिकारियों को समस्याओं के त्वरित समाधान के निर्देश दिए। उपखंड अधिकारी सूरजगढ़ दयानंद रुयल व विकास अधिकारी सुनील ढाका ने राज्य सरकार के सघन वृक्षारोपण अभियान में सभी जनप्रतिनिधियों की भागीदारी सुनिश्चित कर अधिक से अधिक वृक्षारोपण करने की अपील की गई। नायब तहसीलदार सुरेंद्र कुमार द्वारा सभी सरपंच गणों से समयबद्ध रूप से नामांतरण स्वीकृत करने की अपील की गई। बैठक में ग्राम पंचायतों से प्राप्त मनरेगा पूरक वार्षिक कार्य योजना तथा मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन 2.0 के वित्तीय वर्ष 2024-25 के पूरक प्लान को विकास अधिकारी द्वारा अनुमोदन हेतु सदन में रखा गया, जिसको सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। बैठक में पिलानी पंचायत समिति क्षेत्र के जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। चिड़ावा नगरपालिका के वार्ड नंबर 22 का उपचुनाव अंकित भगेरिया ने समर्थकों के साथ किया नामांकन दाखिल। चिड़ावा नगरपालिका के वार्ड नंबर 22 के उपचुनाव हेतु अंकित भगेरिया ने शुक्रवार को उपखंड कार्यालय पहुंचकर अपना नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल से पहले अंकित ने श्री कल्याण प्रभु के दर्शन किए। इसके बाद पंडित गणेश नारायण बावलिया बाबा साधना स्थल से रवाना होकर तथा अपने परिवार से आशीर्वाद लेकर समर्थकों के साथ उपखंड कार्यालय पहुंचे, जहां भारतीय जनता पार्टी के जिला महामंत्री राजेश दहिया के नेतृत्व में उन्होंने अपना नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल करने के बाद अंकित ने कहा कि उनके चाचा दिवंगत अनूप मगेरिया ने जो सपने देखे थे उनको पूरा करना ही उनका लक्ष्य है। नामांकन दाखिल के समय भाजपा के पूर्व जिला उपाध्यक्ष ललित भगेरिया, सरपंच प्रतिनिधि अनूप नेहरा, पूर्व मंडल अध्यक्ष बाबूलाल जांगिड़, पूर्व पार्षद कैप्टन शंकरलाल सहित काफी संख्या में शहर के गणमान्य जन मौजूद रहे।